नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सबका आपके ही अपने यूट्यूब चैनल पर। आज इंडिया और न्यूजीलैंड के बीच में पहला सेमीफाइनल खेला जाएगा, जो कि मुंबई के वानखेड़े स्टेडियम में दोपहर को दो बजे पंद्रह तारीख को होगा। तो इस मैच की प्लेइंग इलेवन क्या हो सकती है, कौन से प्लेयर आज के मैच में हमारे लिए इंपॉर्टेंट पिक होंगे और आज के मैच में आपको कैप्टन और वाइस कैप्टन किसे बनाना है, सब कुछ हम इस वीडियो में डिस्कस करेंगे। और दोस्तों आज के मैच में कंपटीशन बहुत ही कम है, इसका रीज़न भी मैं आपको बताऊंगा। और मैं आपके लिए यहाँ पर चार प्रेडिक्शन लेकर आया हूँ। अब इनमें आपको कितने प्लेयर को फिक्स रखना है, प्लेयर को रोटेट कैसे करना है और कैप्टन और वाइस कैप्टन किस तरह से सिलेक्ट करना है, सब कुछ हम इस वीडियो में डिस्कस करेंगे। और दोस्तों इस वर्ल्ड कप में दोनों टीम दूसरी बार आमने सामने होंगी। इससे पहले जो मैच हुआ था वो धर्मशाला में खेला गया था और इंडिया ने न्यूजीलैंड को हराया था, लेकिन वो मैच कांटे का था और वहां पर विराट कोहली का शतक मिस हुआ था। और वहीं न्यूजीलैंड की बात करें तो डैरी मिचेल ने शतक लगाया था और रचित रविंद्र ने अच्छी इनिंग खेली थी। यानी कि दोनों टीम से, जैसे कि इंडिया की तरफ से सिर्फ विराट कोहली ने अच्छी इनिंग खेली थी, बाकी के प्लेयर ने थोड़े थोड़े रन बनाए थे। इसी तरह से न्यूजीलैंड की तरफ से भी सिर्फ दो ही प्लेयर ने अच्छी इनिंग खेली थी। तो ये चीज़ें आपको ध्यान में रखनी है, मतलब कि यहाँ पर विकेट भी गिरेंगे और रन भी बनेंगे, रन इतने ज़्यादा भी नहीं बनेंगे। और अब बात करते हैं कैप्टन और वाइस कैप्टन की। तो कैप्टन और वाइस कैप्टन मैं आपको सिर्फ चार प्लेयर को बताऊंगा, सिर्फ आपको उन्हीं में से प्लेयर को रोटेट करना है। और मोहम्मद शमी ने उस मैच में पांच विकेट निकाले थे। तो आज के मैच में आपको कितने फिक्स प्लेयर रखने हैं, कम से कम आपको सात से आठ प्लेयर बताऊंगा जिनको आप अपनी सभी टीम में फिक्स रखना है। तो सबसे पहले तो बात करते हैं यहाँ पर विकेट कीपर सेक्शन की। अब दोस्तों विकेट कीपर सेक्शन में यहाँ पर चार तीन ऑप्शन है। तो यहाँ पर सबसे सेफ ऑप्शन है लोकेश राहुल। इंडिया की बैटिंग आती, चाहे बैटिंग आए या फील्डिंग आए, इसको आपको ट्राई करना है। डेविड कॉनवे, इसका जो करंट फॉर्म है वो बहुत ही ख़राब है, इस वजह से आप इसको ड्रॉप भी कर सकते हो। तो यहाँ से मैं लोकेश राहुल को अपनी टीम में सेलेक्ट करूंगा। बैटिंग सेक्शन की बात करें तो रोहित शर्मा है, जिसका करंट फॉर्म बहुत ही शानदार है। विराट कोहली है, केन विलियमसन है, डैरी मिचेल है, शुभमन गिल है, श्रेयस अय्यर है, सूर्य कुमार यादव है, एम चैपमैन है। तो दोस्तों जैसा कि मैंने आपको बताया था कि आज के मैच में ग्रैंड लीग जीतने की प्रोबेबिलिटी बहुत ही ज़्यादा है, कंपटीशन बहुत ही कम है। इसका रीज़न ये है कि आज के मैच में ज़्यादातर लोग क्या करेंगे, रोहित शर्मा को भी रखेंगे, यहाँ पर शुभमन गिल को भी रखेंगे, विराट कोहली को भी रखेंगे, लेकिन ये सेमीफाइनल है और प्रेशर वाला मैच है और सामने न्यूजीलैंड जैसी स्ट्रॉन्ग टीम है, तो इस वजह से यहाँ पर विकेट आपको गिरते हुए दिखाई देंगे। तो आप रिस्क आसानी से आज के मैच में ले सकते हो। चाहो तो आप शुभमन गिल पर रिस्क ले सकते हो, रोहित शर्मा पर रिस्क ले सकते हो। इस तरह से आज आपको रिस्क ज़रूर लेना है क्योंकि आज के मैच में विकेट ज़रूर जाएंगे। तो यहाँ से अभी के लिए मैं एक टीम बनाता हूँ, Rohit Sharma, Virat Kohli, Kane Williamson, Daryl Mitchell, ये चार प्लेयर को मैं अपनी टीम में सेलेक्ट करता हूँ। ऑलराउंडर सेक्शन की बात करें तो रचिन रविंद्र सबसे इंपॉर्टेंट प्लेयर है। इंडिया के खिलाफ पिछले मैच में बहुत ही अच्छा प्रदर्शन किया था, तो इसको मैं अपनी सभी टीम में फिक्स रखूंगा। रविंद्र जडेजा ने दो विकेट निकाले थे, रन भी बनाए थे। और यहाँ से सेंटनर है, जी फिलिप्स है, तो मैं यहाँ पर मिचेल सेंटनर को अपनी टीम में सेलेक्ट करूंगा। जी फिलिप्स न्यूजीलैंड की बैटिंग आती है तो उस कंडीशन में ट्राई कर सकते हो। बॉलिंग सेक्शन की बात करें तो मोहम्मद शमी जिसने पांच विकेट निकाले थे और उसके बाद जसप्रीत बुमराह, ट्रेंट बोल्ट इस मैच में फिक्स प्लेयर बनाना। कुलदीप यादव ने भी दो विकेट निकाले थे इसी टीम के अगेंस्ट। लोकी फर्गूसन इंपॉर्टेंट होने वाला है, सिलेक्शन परसेंटेज कम है। मोहम्मद सिराज है, टीम सऊदी है और आज के मैच में हो सकता है इस शोडी भी आपको खेलते हुए दिखाई दे। तो यहाँ से मोहम्मद शमी हम अपनी सभी टीम में फिक्स रखेंगे, ट्रेंट बोल्ट को अपनी सभी टीम में फिक्स रखेंगे, कुलदीप यादव को अपनी सभी टीम में फिक्स रखेंगे। तो ये हमारा एक डेमो है। अब दोस्तों इस डेमो में हमें कितने प्लेयर को फिक्स रखना है और आपको जो मैं आपको बातें बताऊंगा उन चीज़ों को आपको समझना है और उसके बाद आपको मल्टीपल टीम को क्रिएट करना है। तो यहाँ पर सबसे पहले फिक्स प्लेयर की बात करें तो Virat Kohli, Daryl Mitchell, Rachin Ravindra, R Ravindra और यहाँ से तीनों आपको बॉलर, ये प्लेयर आपको अपनी सभी टीम में फिक्स रखने हैं, पाँच छः सात और लोकेश राहुल भी आपको फिक्स रखना। आठ प्लेयर आपको अपनी सभी टीम में फिक्स रखने हैं। अब दोस्तों केन विलियमसन, तो दोस्तों इसको भी आप चाहो तो फिक्स रख सकते हो, लेकिन इसका करंट फॉर्म अभी कुछ खास है नहीं। और उसके बाद रोहित शर्मा पर आप चाहो तो रिस्क ले सकते हो। इसकी जगह आपको प्ले प्लेयर को रिप्लेस करना है, जैसे कि इसकी जगह आपको श्रेयस अय्यर के साथ जाना है या फिर यहाँ पर शुभमन गिल को ले सकते हो। इस तरह से इस प्लेयर को भी रोटेट करना है। अब बात करते हैं कैप्टन और वाइस कैप्टन की। तो आज के मैच में कैप्टन और वाइस कैप्टन आपको कितने प्लेयर को सिलेक्ट करना है, विराट कोहली, रचिन रविंद्र और यहाँ से केन विलियमसन, इनको आपको कैप्टन वाइस कैप्टन बनाना है और वाइस कैप्टन किसे बनाना है, रविंद्र जडेजा। अब आपको क्या करना है, जैसे कि आप चाहो तो अपनी सभी टीम में अगर इंडिया की बैटिंग आती है तो रविंद्र जडेजा को वाइस कैप्टन बनाकर फिर कैप्टन रोटेट कीजिए। जैसे कि एक टीम में विराट कोहली को बनाइए, रचिन रविंद्र को बनाइए और केन विलियमसन, इस तरह से। और इसके अलावा दूसरा आपके पास विकल्प कौन सा है वाइस, वाइस कैप्टन का, आप ट्रेंट बोल्ट को वाइस कैप्टन बना सकते हो, इसको वाइस कैप्टन बनाए और उसके बाद आप यहाँ पर रोहित शर्मा को ड्रॉप कीजिए और फिर आप कैप्टन इस तरह से रोटेट कीजिए। ये आपके पास अलग-अलग विकल्प है, यानी कि इन तीन प्लेयर को आपको कैप्टन बनाना है और इन दो प्लेयर को आपको वाइस कैप्टन बनाना है। अब रोटेट कौन से प्लेयर को करना है, जैसे कि मिचेल सेंटनर को रोटेट कीजिए। अब इसकी जगह आपको अलग-अलग बॉलर के साथ जाना है, लोकी फर्गूसन के साथ। एक चेंज तो आपको ये करना है और दूसरा फिर आपको बड़ा रिस्क किस पर लेना है, केन विलियमसन को ड्रॉप करके आपको क्या करना है, यहाँ पर जी फिलिप्स के साथ जाना है, डेविड कॉनवे के साथ जाना है, इस तरह से।
और आज के मैच में मैंने ये एक बैलेंस टीम बनाई है। अब इनमें जो मैंने आपको फिक्स प्लेयर बताए थे उन फिक्स प्लेयर को आपको अपनी सभी टीम में फिक्स रखना है और कैप्टन और वाइस कैप्टन भी मैंने बताए हैं। तो आज के मैच में कंपटीशन कम है और ग्रैंड लीग जीतने की प्रोबेबिलिटी बहुत ही ज़्यादा है। और अब हम अपनी सभी टीम को ओपन करके देखते हैं। और दोस्तों ये जो चार टीम मैंने आपके लिए बनाई है, इनमें ये जो तीसरे नंबर की टीम है, अब इस टीम में आपको कुछ भी चेंज नहीं करना। ये टीम मुझे सबसे बेस्ट लग रही है। इसमें सिर्फ आपको माइंड लगाना है, क्या माइंड लगाना है। और इस टीम की मैं यहाँ पर आठ से दस टीम बनाऊंगा जो कि आपको अपनी टीम में ट्राई करना है, क्योंकि यही टीम आज के मैच में आपको ग्रैंड लीग विन करवा कर दे सकती है। और दोस्तों ये हमारा Telegram channel है। टॉस के बाद फाइनल टीम हम आपको यहीं पर प्रोवाइड करते हैं, small league plus grand league दोनों की। तो इसका लिंक नीचे वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में है। लिंक से ओपन हो तो आप सर्च करके हमारे रियल चैनल से जुड़ सकते हो। fake channel आपको दिखाई देंगे, लेकिन आपको इस लिंक को ध्यान से मैच करके रियल चैनल से जुड़ना है। करंट सब्सक्राइबर भी आपको ध्यान में रखना है, बत्तीस हज़ार से ज़्यादा हमारे सब्सक्राइबर हैं। तो ये दो चीज़ें आपको ज़रूर से नोटिस करनी है। तो अब बात करते हैं जो मैंने आपके लिए चार टीम बनाई है उनकी। तो ये चार टीम है। सबसे पहले तो ये हमारी पहली टीम है। तो दोस्तों इसमें आप देख सकते हो विराट कोहली को मैंने कैप्टन बनाया है और वाइस कैप्टन रचिन रविंद्र। अब आपको क्या करना है, ट्रेंट बोल्ट को वाइस कैप्टन बनाना है अगर यहाँ पर न्यूजीलैंड की फील्डिंग आती है उस कंडीशन में। और वहीं अगर यहाँ पर न्यूजीलैंड की बैटिंग आती है तो उस कंडीशन में आपको क्या करना है, केन विलियमसन को कैप्टन बनाइए, रचिन रविंद्र को बनाइए कैप्टन, या फिर मोहम्मद शमी को वाइस कैप्टन बना सकते हो इस तरह से। तो ये मैंने एक बैलेंस टीम बनाई है। अब रिस्क आपको कहाँ पर लेना है, रोहित शर्मा और यहाँ पर मिचेल सेंटनर, इन पर आपको रिस्क लेना है। ठीक है दोस्तों, अब हम अपनी दूसरी टीम को ओपन करके देखते हैं। तो ये हमारी दूसरी टीम। इस टीम में मैंने केन विलियमसन को ड्रॉप किया है और उसकी जगह यहाँ पर मैंने जी फिलिप्स को अपनी टीम में ट्राई किया और रचिन रविंद्र को मैंने यहाँ पर वाइस कैप्टन बनाया। अब दोस्तों आपको क्या करना है, वाइस कैप्टन किसे बनाना है इस टीम के अकॉर्डिंग। मोहम्मद शमी आपके लिए बेस्ट होगा वाइस कैप्टन के लिए, क्योंकि यहाँ पर मैंने टॉप ऑर्डर के प्लेयर को ड्रॉप किया, इस वजह से मोहम्मद शमी को आप वाइस कैप्टन बनाएं, क्योंकि इस टीम में न तो मेरे पास बुमराह है, इस वजह से ये आपको कम से कम तीन विकेट जरूर निकाल कर देगा। तो ये आपके लिए अच्छी चॉइस है वाइस कैप्टन की। और फिर आपको कैप्टन रोटेट करना है, जैसे कि आप यहाँ पर डैरी मिचेल को भी बना सकते हो, रचिन रविंद्र, विराट कोहली, इस तरह से। और बड़ा रिस्क लेना चाहते हो तो रोहित शर्मा पर रिस्क ले सकते हो। तो ये हमारी दूसरी टीम है और ये अब हमारी तीसरी टीम है। तो दोस्तों आज के मैच के अकॉर्डिंग ये टीम मुझे सबसे बेस्ट लग रही है, क्योंकि प्रेशर वाला मैच है और प्रेशर वाले मैच में आपको ज़्यादा स्कोर देखने को नहीं मिलेगा, विकेट गिरते हुए दिखाई देंगे। तो इस टीम की आपको आठ से दस टीम बनानी है। कैसे बनानी है, जैसे कि मैंने यहाँ पर रविंद्र जडेजा को वाइस कैप्टन बनाया। अब आपको कैप्टन रोटेट करना है, केन विलियमसन एक टीम हो गई, दूसरी टीम रचिन रविंद्र, तीसरी टीम विराट कोहली। इसी तरह से आपको फिर क्या करना है, ट्रेंट बोल्ट को वाइस कैप्टन बनाना है, फिर आपको इन तीनों प्लेयर को कैप्टन बनाना है, इस तरह से। अब बात करते हैं इनमें रिस्क कहाँ पर लेना है। जैसे कि यहाँ पर मैंने लोकी फर्गूसन को ट्राई किया, ट्रेंट बोल्ट को ट्राई किया। अब आप चाहो तो यहाँ पर बुमराह को ड्रॉप कीजिए। इस प्लेयर की जगह जो भी टीम पहले फील्डिंग करे उसके एक बॉलर को ट्राई कर सकते हो, जैसे कि मुंबरा की जगह आप टीम सऊदी को अपनी टीम में ट्राई कर सकते हो अगर न्यूजीलैंड की फील्डिंग आती है उस कंडीशन में। और वहीं अगर इंडिया की पहले फील्डिंग आती है तो यहाँ पर मैं मुंबरा को अपनी टीम में ट्राई करूँगा। तो ये चीज़ें आपको ध्यान में रखकर इसी टीम की आपको मल्टीपल टीम को क्रिएट करना है। सिर्फ आपको कैप्टन और वाइस कैप्टन रोटेट करना है। कैप्टन के लिए सबसे बेस्ट चॉइस है ये तीन प्लेयर, और वाइस कैप्टन के लिए रविंद्र जडेजा, ट्रेंट बोल्ट और यहाँ से मोहम्मद शमी, इनको आपको वाइस कैप्टन बनाना है। और अब हम अपनी चौथी टीम को ओपन करके देखते हैं। तो दोस्तों ये हमारी चौथी टीम है, यूनिक टीम है, और इस टीम में थोड़ा सा मैंने बैलेंस टीम बनाई है। और यहाँ पर आप चाहो तो जी फिलिप्स को ड्रॉप करके डेरी मिचेल के साथ भी जा सकते हो या फिर केन विलियमसन के साथ भी जा सकते हो, लेकिन इसमें मैंने रिस्क लिया है। अब रिस्क लिया तो आपको क्या करना है, यहाँ पर मैंने रविंद्र जडेजा को वाइस कैप्टन बनाया। इसको वाइस कैप्टन क्यों बनाया, क्योंकि दोनों मेरे पास ओपनर है। अब ओपनर जब अच्छी इनिंग खेलेंगे तो मिडिल में रविंद्र जडेजा विकेट निकालेगा, इस वजह से इसको मैंने वाइस कैप्टन बनाया है। और वहाँ पर मिडिल में कौन खेलने आता है, डेरी मिचेल, केन विलियमसन, तो इनका ये विकेट निकालेगा। इस वजह से रविंद्र जडेजा को यहाँ पर मैंने वाइस कैप्टन बनाया और जी फिलिप्स को रखा है जो कि डेथ में रन बनाएगा, मिचेल सेंटनर बैटिंग से भी पॉइंट देगा। तो ये थोड़ी सी रिस्की टीम है। अब इसमें और बड़ा रिस्क लेना चाहते हो तो लोकेश राहुल पर रिस्क ले सकते हो। इसकी जगह आपको क्या करना है, या तो आप यहाँ पर मुमरा के साथ जा सकते हो, डेरी मिचेल के साथ जा सकते हो, श्रेयस अय्यर के साथ जा सकते हो, शुभमन गिल के साथ जा सकते हो। अगर आप यहाँ पर विरा रोहित शर्मा और शुभमन गिल दोनों को अपनी टीम में ट्राई करते हो तो उस कंडीशन में आप चाहो तो रोहित शर्मा और शुभमन गिल को भी कैप्टन बना सकते हो। तो इस तरह से आपको अपना माइंड लगाकर मल्टीपल कॉम्बिनेशन तैयार करना है। तो ये था हमारा आज का video. Video आपको अच्छा लगे तो video को लाइक जरूर करना और आपने चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। मिलते हैं नेक्स्ट video में। Video देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। Thank you.